हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। तो आज की इस वीडियो में मैथ्स के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का, फाइव की पावर ट्वेंटी फोर या पाँच की घाते चौबीस का वर्गमूल क्या होगा? जब भी आपको घात के रूप में वर्गमूल पूछा जाए तो आप क्या करेंगे, सीधे सीधे जो घात दिया गया होगा, जैसे यहाँ पर चौबीस ये घात में लगा हुआ है, आप क्या करेंगे, इस घात में दो का भाग दे देंगे, दो से डिवाइड कर देंगे, आपका आ जाएगा बारह। अब इसी घात को आप वापस पाँच के ऊपर लगा देंगे, सीधे सीधे आपका आंसर आ जाएगा पाँच की घाते बारह, पाँच के पावर ट्वेल्व। इसी तरह से अगर इसी प्रश्न में वर्गमूल की जगह आपसे घनमूल पूछा गया होता तब आप क्या करते? कुछ नहीं करना है, घनमूल में आप सभी जानते हैं तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं, एक बटे तीन या तीनवा मूल लेना होता है। तो हम क्या करेंगे, चौबीस में तीन से डिवाइड कर देंगे, आपका आठ आ जाएगा भागफल। सीधे सीधे आप पाँच की पावर आठ कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा पाँच की पावर आठ, पाँच की पावर ट्वेंटी फोर के लिए घनमूल, और वर्गमूल हो जाएगा पाँच की घाते बारह। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यदि x plus one upon x is equal to five दिया गया हो तो x square plus one upon x square का मान क्या होगा? इस प्रश्न को या तो आप इन दोनों पक्षों का वर्ग कर दीजिए अलग अलग, वहाँ से भी आप सॉल्व कर सकते हैं। शॉर्ट ट्रिक इसकी क्या होती है, जब आपको इस तरह का इस तरह से मान दिया गया हो और आपको इस तरह से पूछा जाए, आपको सीधे सीधे क्या करना है, जो ये वैल्यू दी गई रहती है x plus one upon x का, इसका आप स्क्वायर कर दीजिए और इसमें से दो माइनस कर दिया करिएगा, यानी पच्चीस माइनस दो ये आपका हो जाएगा तेईस, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। अगर यहीं पर एक्स स्क्वायर की जगह एक्स क्यूब होता है, यानी x cube plus one upon x cube का मान पूछा होता, तब कैसे करते हैं आप लोग? तो यहीं पर जहाँ आप पाँच का स्क्वायर कर रहे थे, यहाँ पे आप पाँच का क्यूब कर देंगे, माइनस यहाँ दो ले रहे थे आप, यहाँ पे आप तीन ले लेंगे, लेकिन इसमें फिर पाँच से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा आपको, यानी ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस और ये हो जाएगा पंद्रह, इस तरह से आ जाएगा आपका आंसर एक सौ दस। तो घनमूल निकालना हो, sorry x cube plus one upon x cube निकालना हो तो आप ये वाली ट्रिक यूज करेंगे, और अगर आपसे x square plus one upon x square निकालना हो तो आप ये वाली ट्रिक यूज करेंगे। अगला प्रश्न है कि पंद्रह की घाते पच्चीस में कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या बताइए। प्रश्न में आगे चलने से पहले एक चीज़ आप जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो आप बिल्कुल जान लीजिए कि एक न तो भाज्य संख्या है और न ही अभाज्य संख्या है। ये प्रश्न कई परीक्षाओं में पूछा गया है। तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी हो गई? दो हो गई। दो को सम अभाज्य संख्या भी कहा जाता है।
यहाँ पर आपसे कुल अभाज्य गुणनखंडों की संख्या पूछा है। अगर कुल गुणनखंडों की संख्या पूछता तो आपका यहाँ पे आंसर दूसरा होता। तो इसमें हम क्या करते हैं, पंद्रह जो आपका आधार में दिया गया है ब्रैकेट के अंदर, इस पंद्रह का आप अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे, तीन गुणे पाँच हो जाएगा। इसमें आप एक नहीं लेंगे क्योंकि आपका एक जो है अभाज्य और भाज्य दोनों कैटेगरी में नहीं आता है। तो पंद्रह के लिए अभाज्य गुणनखंड हो जाएगा तीन गुणे पाँच। यहाँ पर गुणनखंडों की संख्या कितनी है, दो है। तो यहाँ पर चूंकि पंद्रह की घाते पच्चीस लगा है, आप क्या करेंगे, सीधे सीधे इस दो में पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा पचास। ठीक है, डी हो गया आपका राइट आंसर। यानी जो भी आपको संख्या दी गई रहती है उस संख्या का आप अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे। जितने भी अभाज्य गुणनखंड होते हैं उसका डायरेक्ट आप घात में गुणा कर लेते हैं, वही आपका राइट आंसर हो जाता है। अगला प्रश्न है, 720 में कुल कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, ये प्रश्न करना है आपको। यानी कितनी ऐसी संख्याएं हो सकती हैं, जैसे आप एक से भाग भाग दे सकते हैं, 720 में दो से दे सकते हैं, तीन से दे सकते हैं। तो इस तरह से कुल कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है। इसको करने के लिए सार ट्रिक क्या होती है, आप 720 का सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड कर लीजिए। ठीक है, दो से डिवाइड करेंगे तो आपका हो जाएगा 360, फिर आप दो से डिवाइड करेंगे आपका हो जाएगा 180, फिर आप दो से डिवाइड करेंगे आपका हो जाएगा 90, फिर आप दो से डिवाइड करेंगे आपका हो जाएगा 45। इसके बाद तीन, तीन और पाँच। ठीक है, ये कुल हो जाएंगे अभाज्य गुणनखंड 720 के। यानी हम 720 को लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, ये चार बार है। तो इसको हम डायरेक्ट ऐसे लिख देते हैं टू के पावर फोर मल्टीप्लाइड बाई तीन आपका दो बार आया हुआ है तो आप तीन के पावर दो कर दीजिए, पाँच एक बार है तो आप पाँच की घातें एक कर दीजिए। अब 720 में कुल कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, इसे कैसे ज्ञात करते हैं, बस जो आपको घात दी गई रहती है इस घात में एक एक जोड़ते हुए इनका आपस में गुणा कर दीजिए। ठीक है, चार में एक जोड़ेंगे पाँच, दो में एक जोड़ेंगे तीन और एक में एक जोड़ेंगे दो, तो ये आपका हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह दूना तीस। यानी कुल तीस ऐसी संख्याएं होंगी जिनसे 720 में भाग दिया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो गया बी। तो कभी भी आपको इस तरह की संख्या दी गई हो, कितनी संख्याओं से भाग दिया जा सकता है, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले उस संख्या के लिए अभाज्य गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे। अभाज्य गुणनखंड में आप एक नहीं लेंगे, याद रखिएगा, क्योंकि एक आपका न तो भाज्य है और न ही अभाज्य संख्या है। ठीक है, तो जो अभाज्य गुणनखंड आ जाएंगे फिर उनको आप घात के रूप में लिख लेंगे। जो संख्या जितनी बार होगी गुणनफल में यानी अभाज्य गुणनखंड में, उसकी घात उतनी लगा लेंगे, फिर उस घात में एक एक जोड़ते हुए उनका आपस में गुणा कर लेंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
किसी संख्या को एक सौ छप्पन से भाग देने पर 28 शेष बचता है तो उसी संख्या को 13 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? इस प्रश्न में आपको डायरेक्ट करना है, पहले स्थिति में जो शेषफल बचा हुआ है 28, आप इसी में क्या करेंगे, 13 से भाग कर देंगे। ठीक है, तेरह दूना छब्बीस करेंगे, आपका दो शेषफल आएगा, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसमें आधारित आगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, ये प्रश्न अभी आगे आएगा तो बिल्कुल आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे शामिल किए गए हैं। अगला प्रश्न है, एक घड़ी को तीन सौ रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है तो उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? देखिए, बीस प्रतिशत की हानि का मतलब हो गया कि सौ प्रतिशत इसका क्रय मूल्य होगा। ठीक है, बीस प्रतिशत की हानि का अर्थ हुआ कि अस्सी प्रतिशत मूल्य में इस वस्तु को बेचा गया। ठीक है, तो जो तीन सौ आपका है ये अस्सी प्रतिशत के बराबर हो गया। अब आप मुझे बताइए, जब तीन सौ अस्सी प्रतिशत के बराबर हो गया, क्रय मूल्य आपका सौ प्रतिशत के बराबर है, ठीक है, तो क्रय मूल्य यानी सौ प्रतिशत के बराबर कितना मूल्य होगा, कैसे निकालेंगे? आप क्या करते हैं, अस्सी प्रतिशत ये बराबर है तीन सौ के, तो सौ प्रतिशत कितने के बराबर होगा? तो आप क्या करते हैं, तीन सौ में सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे और अस्सी से डिवाइड कर देंगे, तो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़, ये आपका क्रय मूल्य हो जाएगा। C is the right answer. अगर यहीं पर होता कि तीन सौ रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, तब आप क्या करते हैं, बीस को डायरेक्ट आप सौ में ऐड कर देंगे, यानी अब जो विक्रय का प्रतिशत हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा, तो फिर आप अस्सी की जगह आप एक सौ बीस ले लेंगे। मीन्स जब भी आपसे कहा जाए कि बीस प्रतिशत किसी में वृद्धि कर दी गई या बीस प्रतिशत लाभ हो गया, तो सीधे सीधे क्या करेंगे आप, जितना प्रतिशत लाभ होता है उसको आप यक्स में जोड़ देंगे उस प्रतिशत को, और इसी तरह से जितने प्रतिशत की हानि होती है या फिर जितने प्रतिशत की कमी कर दी जाती है उसको आप डायरेक्ट सौ में से माइनस कर लेते हैं। तो I hope कि आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। एक पार्टी में छः मित्र एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं तो कुल गिफ्टों की संख्या बताइए। ये प्रश्न आप बड़े ही आसानी से कर सकते हैं, एक सेकंड भी आपको नहीं लगना है। आप क्या करेंगे, जो छः मित्र हैं ना, तो आप छः और गुणे छः से घटा करके पाँच, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका तीस आ गया और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये कम्बिनेशन से संबंधित प्रश्न होता है। जब भी आपको इस तरह का प्रश्न मिले तो आप डायरेक्ट इस तरह से कर देंगे। इसी पर आधारित एक प्रश्न और देख लीजिए। एक पार्टी में छह दोस्त एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं तो मिलाए गए कुल हाथों की संख्या कितनी होगी? अब देखिए, हर एक आदमी के पास दो हाथ होंगे, तो इस तरह से क्या होगा, गिफ्ट तो एक था, ठीक है, एक आदमी एक ही गिफ्ट दे रहा था, लेकिन यहाँ पे दो हाथ होने की वजह से रिपीटिशन की समस्या आएगी। तो यहाँ पे आपको बस एक काम करना होगा, सिक्स इंटू फाइव तो आप करेंगे, लेकिन इसमें आप फिर दो से डिवाइड कर दीजिएगा। तो ये आपका तीस हो गया, तीस बटे दो करेंगे तो पंद्रह आपका आ जाएगा। तो मिलाए गए कुल हाथों की संख्या हो जाएगी पंद्रह। अगला प्रश्न देख लीजिए, फाइव सेवेंटी सिक्स के घात है ग्यारह सौ इक्यावन, सॉरी फाइव सेवेंटी सिक्स के पावर में है ग्यारह सौ इक्यावन में इकाई का अंक क्या होगा, आपको ये बताना है। देखिए जब भी जीरो इकाई के स्थान पर जीरो, एक, पाँच या छः आए और घात चाहे कितनी भी लगी हो, हमेशा उस संख्या के लिए इकाई का मान वही होगा। जैसे पाँच सौ छिहत्तर के घात ग्यारह सौ इक्यावन है तो इसमें इकाई का अंक छः ही होगा, ठीक है। डायरेक्ट आप बता देंगे राइट आंसर आपका छः हो जाएगा, इसमें कुछ करना ही नहीं होता है। घात चाहे कुछ भी हो, घात प्लस में हो माइनस में हो, आपको उससे कोई मतलब नहीं है। अगर आपको जीरो, एक, पाँच और छः इकाई के स्थान पर दिख जाए तो आपका आंसर डायरेक्ट यही हो जाएगा। अगर ये इसके अलावा कोई दूसरा अंक हो इकाई के स्थान पर तब कैसे करेंगे? उस स्थिति में क्या करना होता है, जो घात दी गई रहती है इसमें आप तुरंत क्या करेंगे, चार से डिवाइड कर दीजिए और कितना शेषफल आता है उसे ज्ञात कर लीजिए। शेषफल आपका जो भी आए, जीरो हो सकता है, एक या दो या तीन हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप डिवाइड करेंगे तो आपका शेषफल आ जाएगा तीन। अब इस शेषफल को जो दी गई संख्या है उसका जो इकाई का अंक है, आप केवल इकाई का अंक ले लीजिए, बाकी से आपको कोई मतलब नहीं है। इकाई के अंक पर डायरेक्ट आप इस शेषफल को घात के रूप में लगा लीजिए, ठीक है। ये हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ, तो यहाँ पर आपका इकाई का अंक कितना हो गया, आठ हो गया। इस तरह से आप डायरेक्ट कर लेंगे। या दो की जगह सपोज करिए यहीं पे मैंने ले लिया होता फाइव सेवेंटी सेवन, इसके पावर कुछ भी ले लीजिए आप, टू थ्री फाइव, ठीक। तो आप क्या करेंगे, दो सौ पैंतीस में आप चार से डिवाइड कर दीजिए, ये कितना हो जाएगा, चार पच्चीस बीस करेंगे, तीन आएगा शेषफल पैंतीस, चार अट्ठे बत्तीस, यहाँ पर भी आपका शेषफल तीन आ रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पे फोर ले लेता हूँ तो शेषफल आपका दो हो जाएगा, थोड़ा सा डिफरेंट कर लेता हूँ। अब क्या करेंगे आप, इसी शेषफल को इस दी गई संख्या में जो इकाई का अंक कितना है सात है, इस सात पे आप ये लगा लीजिए शेषफल घात के रूप में, ये हो जाएगा सात सत्ते उनचास, तो इकाई का अंक कितना हो गया आपका, नौ हो गया डायरेक्ट। इस तरह से कर लेंगे आप। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। किसी पूर्ण संख्या यम को पाँच से भाग देने पर शेषफल तीन आता है और इस प्रकार प्राप्त भागफल को चार से भाग देने पर शेषफल दो आता है। यदि संख्या यम को छः से भाग दिया जाए तो शेषफल कितना प्राप्त होगा?
देखिए, जब आपको, जब भी आपको इस तरह का प्रश्न दिया गया हो कि पहले कोई सा एक संख्या हो, उसमें किसी संख्या से भाग दिया जाए, शेषफल जो भी आए, अब जो भागफल हो, ठीक है, यानी उस संख्या में भाग न दे करके भागफल में भाग दिया जाए, ठीक है, और कुछ शेषफल आता हो, फिर पूछा जाए किसी संख्या से, किसी संख्या से उसी जो पहले वाली संख्या है, पूर्ण संख्या यम, उसी में भाग दिया जाए तो शेषफल कितना आएगा। इसे कैसे करेंगे आप? पहली सिचुएशन देख लीजिए, यम को पाँच से भाग देने पर शेषफल तीन आएगा, इसको आप ऐसे लिख लीजिए। दूसरी स्थिति में क्या है, भागफल को, अब जो प्राप्त भागफल है उसको चार से भाग देने पर शेषफल दो आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको यम का मान पता चल जाएगा कैसे। आप क्या करेंगे, इस तरह से ऊपर से नीचे आएँगे और इसको प्लस कर देंगे, तो तीन, तीन और दो पाँच हो जाएगा। फिर इस पाँच का इस पाँच में मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो पाँच पच्चीस पच्चीस हो गया। फिर इसका आप चार में इसको आप जोड़ दीजिएगा, तो पच्चीस चार उनतीस, तो ये आपका हो जाएगा संख्या एम। फिर से सुन लीजिए, पाँच को भाग देने पर, पाँच से भाग देने पर शेषफल तीन आता है, इसको आपने ऊपर लिख लिया। फिर चार से भाग देने पर शेषफल दो आता है, इसको आपने नीचे लिख लिया इसी क्रम में। फिर आप क्या करेंगे, तीन से दो की तरफ आएंगे, इसको जोड़ लीजिएगा आपस में, और इस जो भी जोड़ने के बाद जो भी आता है पाँच आया, इस पाँच का इसमें गुणा कर लेंगे, यहाँ पर जो भी संख्या होगा। अब जो प्राप्त होता है आपको पच्चीस प्राप्त होगा। अब इस पच्चीस में फिर से आप इस चार को ऐड कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको संख्या प्राप्त हो जाएगी। अब इसमें आप छः से भाग दे लेंगे तो अब तो काफ़ी आसान हो गया। तो छः चौके चौबीस करेंगे, चौबीस पाँच उनतीस, पाँच शेषफल बच जाएगा आपका, ठीक है। तो पाँच यहाँ पर हो जाएगा राइट आंसर। अभी इस तरह के आगे भी प्रश्न करेंगे। अगला प्रश्न देख लीजिए, यदि यम को पाँच से भाग दिया जाता है तो शेषफल दो आता है, ठीक है। यम आपकी संख्या दी गई है, इसको पाँच से अगर भाग दिया जाता है तो ये शेषफल आपका दो आता है, ठीक है। आप भागफल कुछ भी ले जाता हूँ, एक बार, दो बार, तीन बार, उससे आपको मतलब नहीं है। तब अगर यम स्क्वायर को, यानी अब यम की जगह यम स्क्वायर है, यम स्क्वायर को अगर आप तीन से भाग देते हैं तो शेषफल कितना आएगा। इसमें कुछ नहीं करना होता है, पहली स्थिति में जो भी शेषफल आता है, जैसे पहली स्थिति में शेषफल आपका दो आया, यानी यम में पाँच से भाग देने पर शेषफल दो आता है। आप क्या करेंगे, इसी शेषफल का स्क्वायर कर दीजिए डायरेक्ट, दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा, और इसी चार में आप तीन से डिवाइड कर दीजिए। अब आपका शेषफल कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, एक भागफल जाएगा, और यही आपका आंसर हो जाएगा। फिर से सुन लीजिए, जो भी आपका शेषफल आता है, दो आया, दो का आप डायरेक्ट स्क्वायर कर लीजिए, क्योंकि यम स्क्वायर में तीन से भाग देने पर शेषफल पूछा है। अब जो संख्या प्राप्त होती है उसमें आप तीन से भाग दे देंगे, जो शेषफल आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए, किसी संख्या में सात से भाग देने पर शेषफल पाँच आता है तो उस संख्या में अट्ठारह से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? ये प्रश्न थोड़ा सा अलग है, ठीक है, बहुत थोड़ा सा अलग है, ज़्यादा इसमें कुछ डिफरेंट नहीं है, बहुत थोड़ा सा अलग है। देखिए, किसी संख्या में सात से, सपोज करिए वह संख्या यक्स है, उसमें आपने सात से भाग दिया तो शेषफल आपका पाँच बच रहा है। अब उसी संख्या में अट्ठारह से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? तो क्या करेंगे आप, ये जो पाँच दिया गया है इसमें आप अट्ठारह से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि मैंने आपको ऐसे ही बताया था, एक क्वेश्चन पहले भी कराया था। अब देखिए यहाँ पर अट्ठारह में पाँच से भाग देंगे, एक भाग एक भागफल ले जाएँगे तो अट्ठारह आएगा, जो कि पाँच से ज़्यादा हो जाएगा, शेषफल आपका माइनस में आएगा। तो आप क्या करेंगे, जीरो भागफल ले जाइए, जीरो भागफल ले जाएँगे तो अट्ठारह शून्य शून्य हो जाएगा, और यहाँ माइनस कर लेंगे तो आपका शेषफल कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। यानी जब भी किसी संख्या में किसी बड़ी संख्या से भाग देते हैं तो जो छोटी संख्या होती है जिसमें हम भाग देते हैं, जो भाज्य होता है, हमेशा आपका शेषफल वही हो जाता है। तो यहाँ पर आपका डायरेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, पाँच। यानी जब भी आपको दिख जाए कि जो पहले स्थिति में शेषफल बचा है और दूसरी स्थिति में जो भाजक हमारा है अगर वो बड़ा है तो डायरेक्ट आपका वही आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न को एक तरीके से और भी पूछा जा सकता है, हो सकता है प्रश्न में आपका ऑप्शन एक से अधिक दे दे। जैसे देख लीजिए यहाँ पर सपोज करिए सात से किसी संख्या में भाग देने पर शेषफल कितना बच रहा है, पाँच बच रहा है। तो हो सकता है भागफल जीरो बार गया होगा तो शेषफल तब वो संख्या कितनी हो जाएगी, वो संख्या पाँच हो सकती है। अगर भागफल एक बार ले जाएंगे आप तो सात एक कम सात और एक पाँच बारह, ठीक है, तब संख्या आपकी बारह हो सकती है। अगर आप भागफल दो बार ले जाते हैं तो सात दूनी चौदह पाँच उन्नीस, अब संख्या आपकी कितनी हो जाएगी, उन्नीस। ऐसे ही आप कर सकते हैं, तीन भागफल ले जा करके, चार भागफल ले जा करके आप इन सभी संख्याओं में अगर आप सात से भाग देते हैं तो आप देख लीजिए भाग दे करके हर स्थिति में आपका शेषफल पाँच बचेगा, ठीक है। अब अगर आप अट्ठारह से पाँच में भाग देंगे तो आपका शेषफल पाँच बचेगा। अट्ठारह से बारह में भाग देंगे, हो सकता है संख्या आपकी बारह हो, तब आपका शेषफल कितना बचेगा, बारह बचेगा, ठीक है। हो सकता है आपकी संख्या उन्नीस दी गई हो, हमें पता नहीं है। अब अगर आप उन्नीस में अट्ठारह से भाग देंगे तो शेषफल आपका एक बचेगा। <clears throat> तो हो सकता है प्रश्न में आपसे दो शेषफल करके ऐसे पूछ दे, ऐसे प्रश्न विकल्प दे दे आपके सामने, केवल पाँच या केवल एक, पाँच और एक दोनों ऐसे दे दे, तो ये दोनों ही आपके राइट आंसर हो जाएंगे। हो सकता है पाँच और बारह दे दे तो ये पाँच और बारह दोनों ही आपके राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो आप भाजक बड़े आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अगर आपको भा सॉरी भाज्य आप बड़े आसानी से ज्ञात कर सकते हैं अगर आपको भाजक पता हो और शेषफल पता हो, <coughs> ठीक है। तो आप भागफल एक बार, जीरो बार, एक बार, दो बार, तीन बार ऐसे ले जा करके आप बड़े आसानी से बता सकते हैं कि भाज्य का मान कितना हो सकता है। फिर उन भाज्य में अट्ठारह से आप क्रमशः भाग देते जाएंगे तो जो भी आपका विकल्प होगा आप देख लेंगे शेषफल कितना आ रहा है विकल्पों में, ठीक है।
अगला प्रश्न देख लीजिए, किसी संख्या में लगातार क्रमशः सात तथा पाँच से भाग देने पर शेषफल दो तथा एक आता है, तब उसी संख्या को अड़तीस से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? यानी सात से भाग देने पर शेषफल आया दो और पाँच से भाग देने पर शेषफल आया एक। एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, प्रश्न को समझ लीजिए पहले। सात तथा पाँच से क्रमशः भाग देने का मतलब ये हो गया कि पहले सात से भाग दिया गया होगा तो शेषफल दो बचा होगा, ठीक है। अब जो भागफल आया होगा उसी को पाँच से भाग दिया गया होगा तो आपका शेषफल एक आया होगा। तो बिल्कुल आप इस चीज़ को समझ लेंगे कि प्रश्न के पूछने का मतलब यही है। तो यहाँ से क्या करेंगे, सबसे पहले आप उस संख्या को ज्ञात करेंगे, यानी उस भाज्य को जिसमें भाग दिया जा रहा है। पहले सात से भाग दिया गया, फिर जो भागफल आया उसमें पाँच से भाग देंगे। तो सात से जिस मूल संख्या में भाग दिया गया था उस संख्या को कैसे प्राप्त करते हैं, मैंने आपको बताया था अभी कि आप क्या करेंगे, दो में एक को ऐड कर दीजिए, अब जो आता है उसको आप सात में मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर जो आता है उसको आप ऐड कर दीजिए, यानी पहले प्लस करेंगे ऊपर से नीचे, फिर नीचे से आप तिर-, तिरछा जा करके गुणा कर देंगे, फिर आप वहाँ से नीचे आ जाएंगे जोड़ते हुए। तो ये आपका हो जाएगा दो एक तीन, तीन में आप सात से मल्टीप्लाई करेंगे, सात त्रिका इक्कीस, और इक्कीस में पाँच आप ऐड करेंगे हो जाएगा इक्कीस पाँच छब्बीस, ठीक है। अब आपका जो भाज्य है यानी जो संख्या है छब्बीस हो गई। अब इस संख्या को आपको अड़तीस से भाग देना है तो शेषफल कितना बचेगा। मैंने आपको बताया था जब भी जिसमें आपको भाग देनी है अगर उसका मान जिससे भाग देना है उससे छोटा हो तो हमेशा आपका शेषफल वही होगा, छब्बीस हो जाएगा। क्योंकि आप जीरो बार ले जाएंगे, छब्बीस में आप जब भाग देंगे अड़तीस से जीरो भाग पर ले जाएंगे तो अड़तीस शून्य शून्य करेंगे, छब्बीस में से शून्य घटाएंगे तो छब्बीस आपका शेषफल आ जाएगा। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। अगला प्रश्न देख लीजिए, किसी संख्या में जब क्रम से तीन और पाँच से भाग दिया जाता है तो शेषफल क्रमशः दो और चार प्राप्त होते हैं। यहाँ पर देख लीजिए सेम वही चीज़ है, पहले किसी संख्या में तीन से भाग दिया आपने, शेषफल दो बचा। अब जो आपको भागफल प्राप्त हुआ उसमें आपने पाँच से भाग दिया, शेषफल चार प्राप्त होगा। ठीक है, सबसे पहले आप वो संख्या ज्ञात कर लीजिए, तीन दो, यानी पहला वाला जो भाजक है वो शेषफल कितना बचा, और दूसरी स्थिति में पाँच से आपने भाग दिया, शेषफल चार बचेगा। तो आप ऐसे ही पहले इसको ऐड कर लेंगे, यहाँ पे तिरछा गुणा कर लेंगे, फिर से आप यहाँ पे इसको जोड़ लेंगे। तो संख्या कितनी मिल गई आपको देख लीजिए, चार दो छः, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह पाँच तेईस, ये संख्या प्राप्त हो गई आपकी। अब इस संख्या में एक बार आप सात से भाग देंगे और इसी संख्या में एक बार आप नौ से भाग देंगे तो आपका शेषफल मिल जाएगा। सात से भाग देंगे तो शेषफल आपका दो आ जाएगा, और जब आप नौ से भाग देंगे तो शेषफल आपका आ जाएगा पाँच।
तो उसी संख्या में क्रमिक रूप से अगर सात और नौ से भाग दिया जाए तो आपका शेषफल क्रम से कितना हो जाएगा? दो और पाँच। यानी विकल्प में आपका ऐसे दिया गया होगा दो और पाँच, तो ये विकल्प आपका बिल्कुल राइट विकल्प हो जाएगा। देखिए जब क्रमिक रूप से बात की जाए, अगर आपका विकल्प में पाँच और दो दिया गया हो, पहले पाँच बाद में दो दिया गया हो, तो इस ऑप्शन को आप सही नहीं करेंगे, क्योंकि क्रमिक रूप से सात से भाग देने पर शेषफल पहले दो आता है, फिर आपने नौ से भाग दिया तो शेषफल आपका पाँच आ गया। तो आप इसी तरह से ऑप्शन चूज करेंगे। अगला प्रश्न देख लीजिए, ये भी शेषफल से ही संबंधित है। 46 के पावर 29 प्लस थ्री में 45 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? कैसे करेंगे इसको? बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। कैसे देख लीजिए, 26 को आप क्या लिख सकते हैं, 45 प्लस वन, ठीक है, और इसके पावर घात में कितना है, 29 है, प्लस यहाँ पे थ्री हो गया आपका, और इसमें आपको डिवाइड करना है 45 से। ध्यान से देखिएगा, जो ये संख्या है छियालीस को हमने 45 प्लस एक के रूप में क्यों लिखा, क्योंकि 45 ये 45 कैंसिल आउट हो गया। आप बिल्कुल यही इसी तरीके से करेंगे, यही ट्रिक है यहाँ पर, ठीक है। अब कितना बचा यहाँ पर, केवल एक बचा, एक की घातें उनतीस हो गया और प्लस आपका थ्री हो गया, डिवाइडेड बाई पैंतालीस हो गया। अब देख लीजिए यहाँ पर एक की घात चाहे कितनी भी लगा दीजिए आप, प्लस में चाहे माइनस में, डजेंट मैटर, हमेशा उसका मान एक प्राप्त होगा। तो इसका मान हो जाएगा एक और प्लस थ्री डिवाइडेड बाई पैंतालीस, ये हो गया आपका चार बटे पैंतालीस, ठीक है। शेषफल कितना आपका आ जाएगा, चार आ जाएगा। ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूँ कि जब भी भाज्य का मान भाजक से छोटा होता है, शेषफल आपका हमेशा भाज्य के बराबर होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर, शेषफल का मान फोर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, 26 के पावर 54 माइनस वन में 25 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। 26 को आप लिख लीजिए 25 प्लस एक के फॉर्म में और इसके पावर है 54, ठीक है, minus one divided by twenty five. ये 25 इस 25 से कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। अब ऊपर क्या बचेगा, देखिए ये 25 आपका कटता नहीं बेसिकली, मुझे इसे काटना नहीं चाहिए था, केवल आपका ये 25 कैंसिल आउट कर दीजिएगा आप, ये ट्रिक है आपके लिए। अब यहाँ पे बच गया आपका एक के पावर 54, ठीक है, 25 आपका कैंसिल आउट हो गया था और ये माइनस वन है और डिवाइड में आपका हो जाएगा 25। अब एक की घात चाहे कितना भी हो उसका मान हमेशा एक होता है, तो एक हो गया और यहाँ पर माइनस एक है डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फाइव, एक में से एक माइनस करेंगे तो आपका हो जाएगा जीरो पच्चीस, इसके डिवाइड में पच्चीस हो गया। जीरो में आप पच्चीस से भाग देंगे तो आपका शेषफल कितना आएगा, जीरो आएगा। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा जीरो।
अगला प्रश्न देख लीजिए, थोड़ा सा अलग है। ट्वेंटी फोर के पावर फिफ्टी फोर है, घात में माइनस पाँच में पच्चीस से भाग देने पर शेषफल कितना बचेगा? आप यहाँ पर क्या करेंगे, चौबीस को आप लिख लेंगे पच्चीस माइनस एक से। जब संख्या बड़ी होती है तो प्लस के रूप में लिखते हैं, जब संख्या छोटी होती है तो माइनस के रूप में लिख लेते हैं। और इसकी घात आप कर लेंगे फिफ्टी फोर माइनस पाँच, इसमें आपको भाग देना है पच्चीस से। यहाँ पर देख लीजिए ये पच्चीस आपका कट जाएगा। अब आपका बचा माइनस एक और माइनस एक की घाते पचौवन, ठीक है, और यहाँ माइनस पाँच है आपका, डिवाइड में आपका हो गया पच्चीस। अब देखिए जब संख्या आपकी माइनस एक हो और घात जो है आपका सम हो, इवन नंबर हो, जैसे दो चार छः आठ, यानी जो संख्याएँ दो से कट जाती हैं उन्हें कहा जाता है सम संख्या। तो हमेशा माइनस एक का मान आता है प्लस एक में। अगर यही घात का मान ऑड नंबर होता, ऑड संख्या होती, विषम संख्या होती, तो माइनस एक की घात में रहने पर उस समय उसका मान आता माइनस एक में, ठीक है। यहाँ घात समय तो ये मान इसका हो गया प्लस एक में और माइनस फाइव हो गया डिवाइडेड बाई पच्चीस, ठीक है। फिर देख लीजिए एक माइनस पाँच है यानी माइनस फोर हो गया और डिवाइडेड बाई पच्चीस। जब आपका भाज्य माइनस में हो, जैसे माइनस चार और बटे पच्चीस है, इस स्थिति में शेषफल कैसे ज्ञात करते हैं? शेषफल ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है, आप क्या करेंगे, पच्चीस में से चार को माइनस कर लीजिएगा, ये आपका आ गया इक्कीस और यही आपका शेषफल हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा इस चीज़ को। जब भी आपका अंश में या हम जिसमें भाग देते हैं अगर उसका मान माइनस में होता है, उस स्थिति में शेषफल कैसे ज्ञात करते हैं, जो भागफल वाली संख्या होती है उसमें से उसको आप माइनस कर लेंगे, पच्चीस माइनस फोर, फोर कर लेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन। अगला प्रश्न देख लीजिए, ट्वेंटी सेवन के घाते नौ प्लस पाँच में पच्चीस से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। यहाँ पर देख लीजिए ये संख्या सत्ताईस दी गई है, भागफल भाजक आपका पच्चीस है, तो ये संख्या ज़्यादा है तो इसको आप क्या करेंगे, पच्चीस प्लस दो के फॉर्म में लिख लेंगे और इसके घाते हैं नौ प्लस पाँच, ठीक है, पूरे के डिवाइड कर लीजिए आप पच्चीस, ये पच्चीस आपका कैंसिल आउट हो गया। अब कितना बचा ऊपर, दो घाते नौ प्लस पाँच और इसके डिवाइडेड में हो गया पच्चीस, ठीक है। अब दो घाते नौ का मान होता है पाँच सौ बारह, आप करके देख लीजिएगा पाँच सौ बारह आएगा, प्लस पाँच डिवाइडेड बाई पच्चीस हो गया आपका। पाँच सौ बारह में पाँच ऐड कर देंगे तो आपका हो जाएगा पाँच सौ सत्रह, ठीक है, फाइव वन सेवन और डिवाइडेड बाई पच्चीस हो गया आपका। इसमें आप भाग देंगे तो आपका शेषफल कितना बचेगा, पहले आप पच्चीस दूनी पचास करेंगे, एक शेषफल आएगा, सात उतारेंगे सत्रह हो जाएगा, फिर सत्रह में पच्चीस से भाग जाएगा नहीं तो सत्रह आपका यहाँ पर हो जाएगा शेषफल, ठीक है। मैं आपको करके दिखा देता हूँ यहाँ पर, ये पाँच सौ सत्रह हो गया और इसमें आप पच्चीस से भाग देंगे, पच्चीस दूनी पचास, एक आया, फिर सत्रह उतारा आपने। अब यहाँ पर ज़ीरो भागफल जाएगा, ठीक है? तो यहाँ पे आप माइनस करेंगे तो आपका शेषफल हो जाएगा सत्रह। जब भी ये संख्या छोटी होती है तो भागफल आपका एक तो जाएगा नहीं, क्योंकि एक भागफल जाने पे संख्या बड़ी हो जाएगी और माइनस करने पर शेषफल आपका माइनस में आ जाएगा। चूँकि शेषफल माइनस में लेना नहीं होता है आपको तो आप क्या करते हैं, ज़ीरो बार ले जाएँगे, ज़ीरो भागफल ले जाएँगे। तो ज़ीरो माइनस करने पे आपका शेषफल उतना ही आता है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। फोर्टी वन के घात नाइन माइनस पाँच में सात से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा? यहाँ पर देख लीजिए प्रश्न थोड़ा सा अलग है। अगर आप सात का टेबल पढ़ेंगे, सात का पहाड़ा पढ़ेंगे तो सात छक्के बयालीस होता है। तो अब यहाँ पर आप बयालीस को सोचेंगे, एक बार कम ले जाएँगे तो सात पचे पैंतीस होता है, पैंतीस आपका इकतालीस से पाँच छोटा है, तो इसकी अपेक्षा क्या करेंगे आप छः बार ले जाएँगे, सात छक बयालीस। आप क्या करिए, इकतालीस को आप लिख लेंगे बयालीस माइनस वन के फॉर्म में, और इसकी घाते नौ हो गया, माइनस पाँच हो गया, और इसकी डिवाइड में हो गया सात। अब यहाँ पर देख लीजिए आप, सात से आप बयालीस को कट करेंगे तो आपका हो जाएगा छः, ठीक है, छः भाग फल जाएगा। मतलब ओवरऑल आपका यहाँ पे शेषफल शून्य आएगा। आप ध्यान से देखिएगा, सात से आप सात में डिवाइड करेंगे तब भी शेषफल शून्य आएगा, सात से आप चौदह में डिवाइड करेंगे तब भी शेषफल शून्य आएगा, सात से आप बयालीस में डिवाइड करेंगे तो सात छक्का बयालीस, यानी सात के टेबल में आता है बयालीस, तब भी आपका शेषफल शून्य आएगा। <clears throat> तो यहाँ पर केवल बच जाएगा आपका माइनस एक, माइनस एक की घाते नौ है और यहाँ हो गया माइनस पाँच की डिवाइड हो गया आपका सेवन, ठीक है। मैंने आपको बताया था जब माइनस हो और घात में ये संख्या विषम संख्या हो, जैसे आपका नौ यहाँ पर दिया गया है, तो इसका मान हो जाएगा माइनस एक और माइनस पाँच हो गया ये ये वाली संख्या डिवाइड में हो गया सेवन हो गया। माइनस एक माइनस पाँच करेंगे तो ये आपका हो जाएगा माइनस सिक्स, क्योंकि दोनों संख्याओं के चिन्ह समान है तो इनको आप जोड़ लेंगे, माइनस सिक्स हो जाएगा और ये हो गया सेवन। जब भी आपका भाज्य यानी जिसमें आपको भाग देना है उसका मान अगर नेगेटिव में हो तो आप क्या करेंगे, सात में से इस छः को माइनस कर लेंगे, एक आया, यही आपका हो जाएगा शेषफल, ठीक है। तो आप टेबल पढ़ के देख लीजिएगा, अगर संख्या या भाजक छोटा छोटा दिया गया हो तो टेबल पढ़ेंगे, टेबल जो ये संख्या होगी इसके आसपास की जो भी संख्या आएगी जो सबसे नज़दीक में होगी उसी संख्या के फॉर्म में इसको आप कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर आप उसको कैंसिल आउट कर लेंगे, जो बचेगा फिर उसको आप सॉल्व करने के बाद जो आता है लास्ट में फाइनली, फिर उसमें आप भाजक से भाग दे करके देख लेंगे तो आपका शेषफल आ जाएगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, दो की घाते पचासी प्लस तीन में तैंतीस से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा।
यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा, आप दो की कितनी घात ऐसी लगाइए कि उसका मान तैंतीस के आसपास आना चाहिए। तो आप दो का पहाड़ा पढ़ेंगे, दो का टेबल पढ़ेंगे तो दो दूनी चार दूनी आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, यानी पाँच बार, मतलब इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ, दो की घाते पाँच, ये हो जाएगा आपका बत्तीस। बत्तीस आपका तैंतीस के आसपास है। फिर हम बत्तीस को लिख सकते हैं तैंतीस माइनस वन के फॉर्म में, ठीक है। और इस टू के पावर एट्टी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घाते पाँच और इसकी घाते सत्रह, क्योंकि आपको पता होना चाहिए अगर यक्स की घाते यम हो और इसकी घाते यन हो तो इसका मान हो जाता है यक्स घाते यम गुणे यन, ठीक है। तो आप पचासी को लिख सकते हैं सत्रह गुणे पाँच, तो हमने क्या किया, पाँच को अंदर ले लिया, सत्रह को बाहर ले लिया, ठीक है, सत्तर पच्चीस पचासी। फिर आपका प्लस थ्री है और इसमें आपको डिवाइड करना है तैंतीस से। अब ये आपका हो गया थर्टी टू, थर्टी टू हो गया और इसके घाते हो गया सत्रह प्लस आपका थ्री हो गया, डिवाइड बाई थर्टी थ्री हो गया, ठीक है। अब इस बत्तीस को आप लिख सकते हैं तैंतीस माइनस एक, इसके घाते हो गया सत्रह प्लस आपका थ्री हो गया और पूरे की डिवाइड हो गया थर्टी थ्री से, ठीक है। ये तैंतीस आपका कैंसिल हो गया, यहाँ पे आपका बच गया माइनस एक की पावर सत्रह प्लस थ्री और इसकी डिवाइड हो गया आपका थर्टी थ्री। माइनस एक की घाते सत्रह एक ऑड नंबर है, विषम संख्या है, तो माइनस एक की घाते सत्रह का मान हो जाएगा माइनस एक, इसमें प्लस थ्री है और डिवाइड है आपका थर्टी थ्री से, तो माइनस एक प्लस थ्री करेंगे तो आपका हो जाएगा दो, दो की डिवाइड थर्टी थ्री करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका शेषफल कितना आ गया, दो आ गया, ठीक। तो जब भी ये संख्या छोटी हो, घात के रूप में हो, जिससे भाग देना हो आपको, भाजक आपका बड़ा हो, तो आप उसकी घात में कुछ कन्वर्ट करके देख लीजिएगा कि इस भाजक के आसपास उसका मान आना चाहिए। जैसे हमने यहाँ पे बत्तीस ले लिया, अगर आप एक घात और ले जाएंगे, दो घाते छः लेंगे, तो ये मान आपका कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। तो चौंसठ हमें लेना नहीं है, एक घात कम ले जाएंगे तो सोलह होगा, सोलह भी आपको नहीं लेना है, जो बिल्कुल उनके आसपास हो, जो भाजक आपका दिया गया हो, ठीक है। फिर उसको आप भाजक के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे तो ये आपका एक कैंसिल आउट हो गया यहाँ पे, बाकी जो बचता है उसको आप सॉल्व करके बड़े आसानी से शेषफल का मान बता सकते हैं। ये।